North India की बहुत ही famous recipe creamy rich gravy वाली रेशमी चिकन मसाला की रेसिपी बनाएंगे आज हम। तो पहले लेते हैं एक पैन, इसे मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। इसमें डालते हैं आधा कप तेल। अब इसमें स्लाइस की हुई प्याज डाल देंगे 2 मीडियम साइज की। थोड़ा सा इसे हमें फ्राई करना है, हल्का सा गुलाबी कलर आ जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। अब इसमें डाल देते हैं 10 से 12 काजू, हरी मिर्च डाल देंगे 3 से 4। प्याज के साथ हमने काजू को इसलिए नहीं डाला था क्योंकि हमें काजू का कलर व्हाइट ही रखना है, इसका कलर हमें गोल्डन नहीं करना है क्योंकि ग्रेवी भी हमारी व्हाइट ही रहेगी। सभी चीजों को हम फ्राई कर लेंगे, हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए प्याज में, हम तब तक इसे फ्राई करेंगे। अब इस प्याज को हम निकाल लेते हैं। जो सारा तेल है इसमें एक्स्ट्रा उसे हम ड्रेन आउट कर लेते हैं। इसे निकाल लेंगे एक बोल में। ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए तब हम इसे डाल देते हैं एक ग्राइंडिंग जार में। अब इसमें डाल देंगे पाव कप पानी ताकि अच्छी तरह से ग्राइंड हो जाए। इसे ग्राइंड कर लेना है एक स्मूथ पेस्ट में। और अब इसे हम रख देते हैं एक साइड में। यहाँ पर है 750 ग्राम चिकन। इस रेसिपी में आप चाहे तो बोनलेस चिकन भी ले सकते हैं। इसमें डालेंगे आधा कप दही, अदरक लहसुन का पेस्ट डालते हैं 2 चम्मच, 1 चम्मच डालेंगे जीरा पाउडर, 1 चम्मच डालते हैं धनिया का पाउडर, पाव चम्मच डालना है यहाँ पर हल्दी का पाउडर और लाल मिर्च बस डालना है आधा चम्मच। नमक डाल देते हैं 1 चम्मच और इसमें डालेंगे आप नींबू का रस 1 चम्मच। सभी चीजों को हम मिक्स कर लेते हैं और इसमें हमें डालना है फ्रेश क्रीम। आप चाहें तो इसमें घर का दूध का क्रीम भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर कैंड फ्रेश क्रीम ले रही हूँ, तो ये डाल देंगे 1 कप। सभी चीजों को अब एक फाइनल मिक्स दे देते हैं। इसमें हमें देना है धुआं कोयले का, इससे काफी अच्छा फ्लेवर आता है। इसमें डाल देंगे एक स्टील का छोटा सा बोल। आप चाहें तो इस पर एल्यूमिनियम फॉइल भी रख सकते हैं। तो कोयला मैंने जला लिया है 10 मिनट के लिए गैस पर। इसे यहाँ रख देते हैं। इसमें आप डालेंगे 1 चम्मच घी। घी आप वेजिटेबल घी डाल लीजिए या देसी घी डाल लीजिए। घी डालने से धुआं भी ज्यादा उठता है और फ्लेवर भी काफी अच्छा आता है। इसे हमें ढककर रख देना है 15 से 20 मिनट के लिए। अब उसी तेल में जिसमें हमने प्याज फ्राई की थी, इसमें डालेंगे 2 इंच की दालचीनी, 4 से 5 हरी इलायची, 2 से 3 डाल देते हैं लौंग और आधा चम्मच डाल देंगे इसमें काली मिर्च। इसे थोड़ा सा हम फ्राई कर लेंगे।
और चिकन जिसमें हमने कोयले का धुआं दिया है इसमें से कोयला निकाल देते हैं और चिकन इसमें डाल देंगे। सारा मसाला इसमें डाल देते हैं और चिकन को अब हमें पका लेना है मीडियम फ्लेम पर 3 से 4 मिनट के लिए, ताकि अदरक लहसुन का जो कच्चापन है ये निकल जाए। इसे मिक्स करते हुए हम पका लेंगे। जैसे ही इसमें बॉईल आ जाए हम डाल देंगे इसमें मसाला जो हमने रेडी करके रखा हुआ था। ग्राइंडर में डाल लेते हैं पाव कप पानी और इसे अच्छी तरह से वॉश करके डाल देते हैं इस ग्रेवी में। मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को अच्छी तरह से। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, अराउंड आधा चम्मच। जैसे ही इसमें बॉईल आ जाए हम इसे ढककर पका देंगे लो फ्लेम पर 20 से 25 मिनट के लिए। ढक्कन हटा देते हैं। चिकन अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है, तेल भी ऊपर आ गया है इस रेसिपी का। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला, 2 से 3 इस तरह से मोटी कटी हुई हरी मिर्च डाल देते हैं। कच्ची हरी मिर्च का फ्लेवर इस रेसिपी में बहुत अच्छा आता है।
आप चाहें तो इस स्टेज पर थोड़ा सा बटर भी डाल सकते हैं इस रेसिपी में।
बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे थोड़ा सा और सभी चीजों को अब हम मिक्स कर लेते हैं। 3 से 4 मिनट अब हम इसे पकने देंगे ताकि धनिया के पत्ते और मिर्च जो हमने डाली है थोड़ी सॉफ्ट हो जाए और इसका फ्लेवर पूरा रेसिपी में मिक्स हो जाए। फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। बहुत ही जायकेदार और क्रीमी रेसिपी बनती है ये। इसे ट्राई कीजिए और अगर अच्छी लगी ये रेसिपी तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।